कि सेकेंड क्या दिया हुआ है सेकेंड कोश्चन कि आई हाव टोटल आफ रूपीज थ्री हंड़ेड इन क्वाइन्स ऑफ डिनोमेनेटाइजेशन रूपीज वन रूपीज टू एंड रूपीज फाइब कह रहा है कि एक रूपए दो रूपए और पांच रूपए के सिक्को का जो टोटल वैल्यू है वो 300 रूपए है तीन सो रूपए है अब उसके बत कह रहा है कि नंबर अफ टू रूपीज इस थी तैम्स देन नंबर अफाइब five rupees points and the total number of points is 160 how many points of each denomination are with me चलिए सभी लोग बने यह तो सिर्फ एक लड़की का अंसर आया था दूसरे वाले का एंड़ाइज रिश्व ठीक है चलिए और लोग मैं आपी से पूछ के बनाने वाला हूँ अज मैं खुद से एक भी नहीं करने वाला हूँ झाला हूँ चलो रिश्व अब बताओ कैसे कैसे सॉल्व करेंगे रिश्व रिश्व तो मुझे टू रुपीज का क्वाइन कितना मिलेगा तो आपको वन रुपी क्वाइन कितना मिलेगा फिर पॉर रुपी पॉंच ही जाएगा बहुत अच्छे गुड तो मैं देखें यहां पर कंपेरिजन किया हुआ है कि दो रुपय सिक्को की संख्या जो है तीन गुना है पांच रुपय की सिक्कों की संख्या का ठीक है तो मैं मान लोगा कि 5 रुपे का 5 रुपे की सिक्के की संख्या ठीक है लेट देनमबर ओफ ये लेट लेट देनमबर ओफ देनमेनेशन देनमेनेशन ओफ रुपी फाइब आर का सिंबल दे जे रहे है रुपी फाइब क्वाइब देनमबर ओफ देनमेनेशन ओफ रुपी टू क्वाइब ये मुझे मिलेगा थ्री करा की तीन गुना है दो रुपे के सिक्कों की संख्या जो है तीन गुना है ये पांच रुपे के सिक्कों की संख्या के तो ये 3X हो गया अब करें कि टोटल नमबर ओफ सिक्का जो है वो और 160 है तो 4 यानि कि दो रूपे और पांच रूपे के सिक्कों कि संगे कितना हो जाएगा एक्स प्लस थ्री एक्स कितना हो जाएगा फोर एक्स तो हम बोलेंगे कि जो बचा हुआ सिक्का होगा therefore number of number of denomination of denomination of रूपी वन रूपी वन क्वाइन यह आपको मिलेगा कितना गाइस वन सिक्स्टी माइनस फोर एक्स इन दोनों को जोड़ के हमने सब्ट्रेक्ट कर दिया ठीक है इतना मिल गया अब मनी वैल्यू एकदम पीछला कोश्टन जैसा एकॉर्डिंग टू कुष्टन एकॉर्डिंग टू कोश्टन टो टोटल जो वैल्यू है यहाई अगर रुपए के रूप में जोड़ रहे हैं तो उनका टोटल वैल्यू मुझे मिला है कितना देख लेते हैं कितना मिला है 300 300 मिला है तो आप कहोगे देखें पांच रुपे के सिको किस था एकस है तो टोटल मनी वैल्लू कितना हुम मिला पांच गुने एकस मिलेगा क्या मिलेगा तो इंटू 3x मिलेगा क्या प्लस वणी टू 1 इंटू 1 इंटू 1 इंटू 1 इंटू 1 60 माइनस 4x और यह टोटल रुपया है संद्धार क्वेश्चन निकाल दे रहे हैं बहुत पढ़ी हैं कि निकाल दिया है कि या समस्चा यह कोईश्चन में बताओ तो इतना हो गया अब देखो 5 x 5 x हो जाएगा 2 x 6 x हो जाएगा और इधर मेरे को मिलेगा 1 में multiply होगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा तो यह 160 minus 4 x equals to कितना 300 रुपए यह 160 का side change कर देंगे और इधर देखिए 5 x plus 6 x 11 x 11 x में से 4 x अप्रेक्ट हो गया 7 x हो जाएगा क्या हां बोलो जाएगा और 300 minus 160 कितना हो जाएगा कि 140 हो जाएगा क्या तीन सो रुपए में से 160 रुपए सब्ट्रेट कर दो कितना मिलेगा 140 मिलेगा तो यह 7 x की वैलू जो आई हुई है 140 आ गया एक्स का वैलू कितना 140 40 है 20 हो जाएगा 140 divided by 7 कितना हो जाएगा 20 न हो जाएगा नहीं समझ पा रहे हो क्या 140 divided by 7 साथ दोनी 14 दो बार में और जीरो का जीरो तो अब देखे यानि कि नंबर ऑफ सिक्का फाइब जो पांच रुपए के सिक्कों की संक्या कितना एक्स के बराबर है और एक्स की वैलू 20 आया है तो यह वैल वैलू जो है वो 20 मिल गया मुझे पांच रुपए के सिक्कों की संक्या मुझे कितना मिला 20 मिला उसी तरह दो रुपए की संक्या 3 एक्स है तो तीन गुने 20 60 हो गया और यह वाला संक्या कितना होगा 140 एक्सो साथ माइनस 4 गुने 4 गुने 20 कितना हो जाएगा 80 थीक है 80 बात आया समझ में चलिए तीसरा सभी लोग करो जो लोग नहीं बनाए हो पता नहीं उनसे कुश्चन बन क्यों नहीं रहा है cynिर्णाड बन क्या रहा है तो जो अडर्णाजर अग्णाजर अ एसे कॉम्पधिशन रिटी टाविश प्रफिश प्रफिश 100 इन पाटिसेटाइड रॉपिश य्था प्रफिश प्र फैनन वोग तोन अ बंटिसक्र पाटिसेटर पाटेषिए 63 ठीग है भाई ये ट्राइ किजे सभी लो करेंगे इसको कि अन्यूट करके रिप्लाइ करो कि शिवान तुम बताओगे हैं कि सरसाल्व करने साल्व करके अच्छा ठीक है करो तो टाइम ज्यादा लग रहा है ट्राइक किजिए इतना टाइम ना लग है इतना टाइम ना लग है झाल गो झाल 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 देखें इतना टाइम लगने नहीं लगना चीए था रुपेश तुम बताओगे क्या रुपेश औरुपेश तुमिये बताओगे क्याओगे किन्न alright प्रॉसेस मैटर्स प्रॉसेस मैटर्स गरता है बताइए कैसे करेंगे पहले वीनर को एक्समान लिया चलो उसके बाद सरे वीनर को एक्समान लिया टोटल पॉट टोटल नमणर पॉट तो टोट neurot our colors कि टोटलन्ट नमटर उपहरा है कि जो विन नहीं करता है दू कि इता है और दूसरा पार्टिसिपेंट ऐसा है जो प्राइज नहीं जीता है तो कितना मानेंगे उसको माइनास एक्स माइन दख हां शिवां बताइए सर वीनर को एक्स माल लंगे और जो लूजर है उसको 63 माइनस एक्स बहुत अच्छे टोटल पार्टिसिपेंट्स मेरे पास 63 है तो अगर एक्स नंबर और पार्टिसिपेंट्स जो है वह वीन करते हैं जितते हैं प्राइज को ठीक है तो वैसा यानि कि हां वीनर हैं कॉम्पेटिशन में तो वैसे मनली जेम की जो विन नहीं करता है वो 63 माइनस एक्स हो जाएगा ठीक है यह तो मैं मानूंगा यहां पर एकक्शई एक्वेश है जाएग है लेत देक्ष लेत देक्ष पांबर और पर प्रिशेपंट्स पर लेीजित सिर्फेंटसस्ट इसीपंट्स सब्सेंट्स who win, who win the competition, who win the competition, competition equals to X, and that who does not win, and that who doesn't win. who doesn't win, win equals to 63 minus X, Mamamama Roman ReHY divided by the who won, if she won the competition, she's given the competition, जो जीत रहा है उसको 100 रुपय का प्राइज मनी जीत मिल रहा है और जो हार रहा है उसको भी कितने का मिल रहा है पचीस रुपय का तो अगर एक आदमी जीतेगा तो 100 रुपय मिलेगा दो आदमी जीता रहता तो 200 रुपय मिलता तीन आदमी जीतता तो 300 रुपे मिलता है, मिलता है कि नहीं? यानि कि number of participants who win the competition, उसके number में मैं 100 से multiply करूँगा, तो total price money, total price money allotted to winners, आर कितना हो जाएगा? 100 इंटू X हो जाएगा? येस तर, तो मैं बोलूँगा है आपर कि according to question, according to question, question के according क्या किया गया है? कि मुझे 100 रुपे दिया गया है 100 रुपे वीनर के लिए, तो 100 इंटू number of winner मेरे पास X है, प्लस कितना है? 25 रुपे दिया जा रहा है कितने को, जो हार रहा है, हार कितने लोग रहा है? 63 माइनस X को, ये total price money जो है, 3000 क्या दिया है? सबी लोग बताएगे तो, 3000 दिया है ना? Yes, sir. Yes, sir. तो यहाँ पे 100 इंटू X, 100 X हो गया, और इधर multiply कर लिए, 25 गुने 63 कितना होगा? 25 तिया 75, हाथ में लगा 7, और… 1575, और देड़ सो, और साथ, एक सो संता हो, ठीक है, तो 1575 हो गया, और माइनस ये 25 X हो जाएगा, और दिस इस गूइं टू बी 3000, ये देखे, ये नंबर है आपर, इस नंबर को राइट हैंड साइड में बेजेंगे, तो साइड चेंज हो जाएगा इसका, और हंड्रेड मे मिलेगा, 3000 में से, मैंने क्या कि ये 1575 को सब्ट्रेक कर दिया, ठीक है, तो ये 25 हो गया, उन्तीस सो में, 14, 1425 है, तो इसका मतलब X की वैलू कितना होगा, 1425 डिवाइड बाई, कितना, 7, साथ दुनी, 14, ये सौरी, 75 ना, 75 लिखना चाहिए था, 75 होगा, तो पहले 25 से कट आते हैं, 25 से कट आएगे, 25 तिया, 75 और 25 दुनी, 100, नि, हाँ, पाचीस बार में कर जाएगा, पाचीस बार में, पहले तो पाचीस होगे, 25 पचे 125, इतना होगा, 25 पचे 125, पाच मिला, और इधर मुझे कितना मिलेगा, 17 मिलेगा, और ये 25 सत्य इतना होजाएगा, और एक्स की वैलू, अब फिर तीन बचे होगे नीचे उनिस्तिय संतावन, 19 हो जाएगा, तो एक्स की वैलू मुझे कितना मिला, 19 हो गया, इस की वैलू, 19 मिला, इसका मतलब कि जो वीनर है, वीनर, जो कॉम्पेटिशन को जीतते हैं, उनकी संका कितना एक्स ही है ना, तो एक्स की वैलू, 19 हो गया, और जो जीतते नहीं है, ठीक है, उनको ऐसे खुष करने के लिए 25 उर्पय दे दिया जा रहा है, वो कितने है, तो 63 माइनस 25, ठीक है, कितने होंगे, 42 होंगे क्या, 42 नहीं, 44 होंगे, 44 होंगे, तो आपसे आंसर सिर्वीनर वाला पूछ रहा है, तो योर आंसर शुट भी 19, गॉट इट, एवरिवन, सबी लोग एक साथ आंसर दीजिएगा, देखते हैं, कितने लोग एक साथ आंसर दे रहे हैं, ठीक है, देखा था ही, कितना लोग दे रहे हो, मास्टर बनना है, सब्जेक्ट में, एक दम, पकड़ होना ची, किसी भी टैप का लिदियार इक्वेशन मिले, ठीक है, आंसर आना ची, ये तुरन, प्राइक कीजिए सबी लोग, झाल को, कितना लोग भी बने योग, ये कितना लोग तना लोग, प्राइक्शन मिले चलोग, प्राइक्ट कीजिए झाल देखते हैं कितने लोग कांसर आया रुपेश कांसर आया टी का वेलो आया है रुपेश का एक ही साथ चारो कांसर कीजिए अलग अलग नहीं ताकि एक साथ मुझे मिले ठीक है एक साथ चारो कांसर आना चाहिए गाईज कर्भेश का वेisच वेबाएं कि एक साथ वेख बाल किंदयों इंडियां स्देगर इंडियां कि नगती हम करने करें कि प्रप्रों मिलाई ठौक खु़र जग हो भी ठी करें सुदेने कि वने अ रहाई कि भी या कि झाया झालती है कि आःते हैं लुग है improve month with gives उ recoil कि रखुी गा appई जो भी आंसर रहा है और किसी का नहीं आ रहा है वही लाशिता देसे के नहां सी जो एंते हैं को डही आपने यह कोrifसे फिर मेंसर नीना, गेरकि वहीजिज शुजनक है यह इस ही अदे श्चित करते हैं कर दो कर दो सचीन का भी पहले का अंसर आया एक ही साथ चारों का अंसर कीजिया और अब तक चारों आ भी जाना चाहिए था अब तक चारों का अंसर आ जाना चाहिए था लाम य्ट महाओ दो एक है चारों कि बहुत अच्छे रिश्चाप का एक ही साथ चारों का अंसर आ गया और तुम क्या कर रहे हो कि शीवम सर्लास्ट करें अपने अंदर एक्दम कि सबसे पहले मुझे करना है इस टाइप का कि रुपेश जल्दी जल्दी करो सचेल का दूसरा अंसर आ जाओ जी रुपेश का दो सबसे पहले आ गया है चली तो देखते हैं कैसे देखते हैं आंसर मैच करते हैं वाप लोग के पहला सेवेन नंबर सेवेन नंबर जो मुझे आंसर मिला है टी का वैलू माइनस टू और यह लगभग सभी लोग का मिला है तो लेट मी चेक रुपेश और सची रिगदम पैरलल है दोनों का भी तीसरा आंसर आया तो देखें गईज यहां पर दिया हुआ है कि 3 times of तो 3 से multiply कर लेते हैं 3t माइनस 3 इंटू 3 9 हो गया और इधर 5 इंटू 2t यह मुझे मिलेगा 10t 5 इंटू 1 5 मिल गया तो यहां पर 10t जो है राइट साइड में जाएगा और 5 को मैं लेट साइड में ले आदा हूँ तो माइनस 9 और यह माइनस 5 हो जाएगा और इस साइड मुझे मिलेगा 10t माइनस 3t 3t तो यह मिल जाएगा मुझे माइनस 14 इक्वल्स टू 7t therefore t की वैलू जो है वो मुझे मिलेगी माइनस 14 डिवाइड बाइ 7 and this is going to be 2 तो t का वैलू माइनस 2 मुझे मिल गया है साइड दूनी 14 और उसके पहले माइनस लगा हुआ है तो माइनस 14 तो यह वाला आंसर सभी लोगों के सही है दूसरा चेक कर लेता हूँ मैं चार्ज में लगा लो डिश्चार्ज होने वाला है तो 8 8 जो है 8 को मैं फाइंड ओट कर लेता हूँ 8 की वैलू कह रहा कि 15y है 15y माइनस 4 15 को मैटिप्लाई करूँगा 15y और माइनस 15 4 का 60 60 हो जाएगा फिर माइनस 2 से मैटिप्लाई करना है तो माइनस 2 इन्टू आई माइनस 2y होगा यह माइनस और यह माइनस प्लस हो गया और 2 इन्टू 9 तो यह 18 हो जाएगा प्लस 18 हो गया और यह दोनों वैलू और फिर इसके साथ multiply करेंगे तीसरा जो ब्रैकेट में दिया हुआ है तो 5y हो जाएगा और 5 इंटो 6 है प्लस 30 हो जाएगा and this is going to be 0 यह value मुझे 0 के बराबर अब देखे 15y अब प्लस 5y कितना 20y 20y या minus 2y तो 20-2 18y हो जाएगा 18y माइनस 60 और यहाँ पे 18 प्लस 30 और 40 हो जाएगा तो माइनस 60 प्लस 48 प्लस 48 कितना होगा तो माइनस 12 होगा and this is equals to 0 तो 18y की value मुझे मिलेगी कितना 12 मिलेगा so y की value मुझे 12 divided by 18 मिल गया 6 से cancel करेंगे तो 6 2 times में उपर और नीचे वाला 3 times में तो यहाँ से मुझे y की value जो है वो 2 by 3 मिलेगी and यह भी answer बिलकुल सही है सीवं का answer भी चारो आ गया ठीक है बहुत अच्छे तीसरे का answer देखें तीसरा कैसे 9th number question कैसे करें 9 number यह मुझे मिलेगा 3 into 5 z तो 15 z हो गया 15 z और और minus 21 7 into 3 21 हो गया minus 2 से multiply minus 2 से multiply करेंगे 9 z में तो minus 18 z होगा और इसी minus 2 का multiplication minus 11 में 32 z और इधर मुझे मिलेगा minus 32 हो जाएगा और minus 7 तो पहले से है ही यहां पर देखें सभी z को मैं एक तरफ कर लेता हूं यहां पर देखें 15 z और minus 18 z कितना मुझे मिलेगा minus 3 z माइनस 3 z मिला और इधर से 32 z इस साइड आ जाएगा तो माइनस 32 z हो जाएगा माइनस 32 z और इधर मुझे मिलेगा कितना मिलेगा 21 और प्लस माइनस 21 प्लस 22 कितना हो जाएगा प्लस 1 हो जाएगा और उसका side change करेंगे इधर मुझे देखे माइनस 22 और माइनस 17 माइनस 69 मिला इतना माइनस 69 और इस साइड वाला माइनस 1 प्लस 1 इस साइड आएगा तो माइनस 1 हो जाएगा तो मुझे LHS में मिला 35 जेड 35 जेड इक्वर्स टू माइनस 35 जेड इक्वर्स टू माइनस सतर तो जेड की जो वैलू मुझे मिलेगी माइनस सतर डिवाइड बाई माइनस 35 तो माइनस माइनस प्लस हो गया 35 दूनी सतर तो मुझे जेड की जो वैलू मिलेगी वह 2 मिलेगा जेट का value 2 मिलेगा और ये भी बिल्कुल सही आया है तो ये वाला भी सही आया होगा गाइस इसको मैं multiply कर लेता हूँ 0. देखें दोनों तरफ न दो डिजिट के बाद point है देखें 0.25 आगे कर लेते हैं 0.25 इंटो क्या है 4F-3 4F-3 और इधर मुझे मिला है 0.00 सॉरी 0.05 है नहीं हाँ 0.05 10F-9 0.05 है 10F-9 है देखें इस 0.5 जो है यह multiplication में है इसका मैं side change कर देता हूँ तो division में आ जाएगा देखेंगा 0.25 divided by 0.05 and यहाँ पे 4F-3 है और इधर मुझे मिला है 10F-9 यहाँ आप देख सकते हो कि दो डिजित के बाद दोनों में point है तो यह हट जाएगा point तो 25 बटे में 5 हो जाएगा simply और 4F-3 हो जाएगा and this is going to be 10F-9 right so अब मैं लिख सकता हूँ कि यह 5 बार में जाएगा 5 बार में और 5 into 4F मिलेगा तो पंचों का 20F और माइनस 15 हो जाएगा इधर और यह हो जाएगा 10F-9 10F का side change करेंगे LHS में ले आएगे तो 20F-10F मिलेगा और इधर 15 इस साइड आएगा तो पलस 15-9 हो जाएगा देगे तो 10F-20F-10F तो 10F मिलेगा and this is equal to 6 F की value मुझे 6 by 10 मिलेगा and this is going to be 0.6 तो यह answer भी सही है तो जितने लोगों ने answer किया है गाईज वो सभी का सही है answer से मुझे कोई सिकायत नहीं है इसमें बस इस जहां पर अपने टाइम ज्यादा ले लिए बस आपने टाइम बिशिकली ज्यादा ले लिए ठीक है रीशन चला गया इसका मुबाइल डिस्चार्ज हो गया ठीक है चली एक कहूट सेशन कर लेते हैं और यह कहूट पहले किया हुआ है बट फिर भी कोई दिकत नहीं है उतना जल्दी में कुश्चन थोड़ी आज हो जाता है तो सभी लोग कहूट डॉट इंट टाइप को लीजिए हाँ मेरा सर मेरा नेट अच्छा एक दस नमर दस कुश्चन का है मुश्किल से पांच मिंट लगेगा राए तो जोएंग करने को ठीक है एवरिवन जस्ट लॉग इन टू कहूट डॉट इट तो गेंपिन आपके स्क्रीन पर होगा सर आठ छोड़ दीजें मेरा नेट खत्व होगी है और इस देगेंपिन जितने लोग जोएंट कर सकते हैं कीजिए सभी को गेंपिन विजिबल है क्या रुपेश सचीन सीवम सचीवम चला गया रुपेश हैं सचीन दो लोग बचे हो दो ही लोग योईन कर लो रुपेश है जोईन सचीन जल्दी करो सच मेरा गयम पीन वाला पेश ओपेश हो रहा है अच्छा ओपेश हो रहा है अभी यस चले कोई नहीं जादा टाइम ले रहा है फिर भी लोग जुन था वो भी चला गया तो छोड़िए इस नेक्स क्लास में लोग खेल लेंगे तो ठीक है आप लोग को नेटवर्क किसी हो रहा है ठीक है तो इसको नेक्स क्लास में करते है ठीक है जाद शीवम आ गया लग रहा है शीवम इस बैग दिखकत हो रहा है तुम लोग छोड़ सकते हैं एक बाद रिप्लाई कर दीजिए सभी लोग का उन्हों रिप्लाई नहीं कर रहा है का बात है वही रुपेश सचीन सीवम सब्सक्राइब करो फिर सभी लोग कब तक कौन हो जाएगा सचीन शीवम जोइन कर चुका और रुपेश और इस अब तो है ही नहीं बच गया लेकर सचीन सचीन जोइन कर सकते हो सचीन का ओपन ही नहीं हो रहा है पेश सब्सक्राइब कर देते हैं नेक्स क्लास में हम लोग सब्सक्राइब करेंगे ठीक है चलिए बाब बाब एवरिवान बाइस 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 आए